नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए जानते हैं हम सभी पेट कम करने के लिए कौन से टिप्स आजमा सकते हैं आप, जिससे कि आपका पेट कम हो जाएगा। बहुत सारे लोगों को मोटापा की समस्या रहती है, तो आइए जानते हैं कुछ एक ऐसे घरेलू नुस्खों के बारे में। एक गिलास पानी में कलौंजी के तेल की कुछ एक बूंदें और एक चम्मच शहद मिला करके पिएं। ऐसा दिन में दो बार करें, इससे पेट का फैट कम हो जाएगा। जी हाँ, इसके अलावा नारियल पानी भी बेहद लाभकारी होता है। नारियल पानी में इलेक्ट्रोलाइट्स पाए जाते हैं, यह मोटापा और पेट का फैट कम कर देता है। जी हाँ दोस्तों, इसके अलावा अलसी का प्रयोग करें। अलसी में भरपूर मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड और आयरन होता है। रोज़ एक चम्मच अलसी खाएंगे तो पेट घटेगा आपका। जी हाँ, इसके अलावा दही भी बेहद कारगर होती है आपके वज़न को कंट्रोल करने के लिए। रोज़ एक कटोरी दही खाएं, इसमें मौजूद कैल्शियम टमी फैट बढ़ाने वाले कार्टिसोल हार्मोन का लेवल कंट्रोल करके पेट घटाने में आपकी मदद करता है। जी हाँ दोस्तों, और मोटापा आप सभी जानते ही हैं कि बहुत सारी बीमारियों का खुद ब खुद घर होता है। जी हाँ, इसके अलावा बादाम का प्रयोग करें। रोज़ चार से पाँच बादाम खाएं। इसमें मौजूद विटामिन ई, पॉलीसेचुरेटेड और मोनोसेचुरेटेड फैट्स भूख को कंट्रोल करते हैं, फैट को यानी कि फैट काटेगा। जी हाँ दोस्तों, इसके अलावा गुनगुने पानी को पिएं। जी हाँ, जब भी आपको दिन भर में कम से कम तीन या चार बार एक गिलास गुनगुना पानी पीना है, जब भी प्यास लगे तब। इससे पेट का फैट तेज़ी से बर्न होता है। इसके अलावा सौंफ वाले पानी का इस्तेमाल करें। रेगुलर एक कप पानी में एक चम्मच सौंफ उबाल करके पिएं, इससे डाइजेशन सुधरता है और पेट का फैट कम होता है। इसके अलावा चना और जौ का प्रयोग करें। जी हाँ दोस्तों, गेहूं की रोटी खाना कम कर दें, इसकी जगह चना और जौ के आटे की रोटी बना करके खाएं। इनमें कैलोरी और कार्बोहाइड्रेट बहुत कम मात्रा में होता है। इसके अलावा इसमें फाइबर बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जिसकी बदौलत आपका पेट और पाचन भी सही रहता है। कलौंजी का प्रयोग करें। जी हाँ, एक गिलास पानी में कलौंजी की तेल की कुछ एक बूंदें और कुछ चम्मच शहद की मिला करके पिएं। ऐसा दिन में दो बार करें, इससे पेट पेट का इससे पेट का फैट कम होता है। जी हाँ दोस्तों, तो इन नुस्खों को अपना करके आप अपने फैट को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ बातों का ध्यान रखें, जैसे कि बहुत ज़्यादा फास्ट फूड का सेवन न करें, तली हुई चीज़ें ना खाएं, मसालेदार चीज़ों का सेवन न करें और दिनचर्या को नियमित रखें, सही टाइम पर सोएं और पानी पर्याप्त मात्रा में पिएं। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।